आरबीआई ने कहा है कि November और दिसंबर के दौरान महंगाई दर में बढ़ोतरी की आशंका है। हाल के दिनों में खाद्य वस्तुओं को छोड़कर अधिकतर वस्तुओं की महंगाई कम हुई है, लेकिन दलहन, अनाज, दूध की महंगाई बढ़ने की वजह से रिटेल महंगाई चार फीसद से ऊपर बनी हुई है। अक्टूबर के दौरान रिटेल महंगाई चार दशमलव आठ सात फीसद दर्ज की गई। हालांकि खाद्य महंगाई के बावजूद Reserve Bank को उम्मीद है कि त्योहारी मांग बढ़ने की वजह से, निवेश में हुई बढ़ोतरी की वजह से दिसंबर तिमाही के जीडीपी के आंकड़े कुछ बेहतर आ सकते हैं। सर, खाद्य महंगाई चिंता है, ओवरऑल Inflation भले कम हो जाए लेकिन खाद्य Inflation चुनौती बनी रहेगी, ये आरबीआई कह रहा है। इस पूरी बास्केट में अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा पेन पॉइंट क्या है?
और ये वो उसी पेन पॉइंट की तरफ Reserve Bank ने अपनी रिपोर्ट में इशारा किया है। ये ऐसा पहली बार हुआ जबकि महंगाई का आंकड़ा पाँच फीसदी से नीचे दिखा रहा था। आंकड़ा जो हमारे पास आया अक्टूबर का, जिसमें दिखाई दिया कि भारत की खुदरा महंगाई पाँच फीसदी से नीचे थी, और उसके पंद्रह दस दिन बाद ही Reserve Bank अपनी रिपोर्ट में उस आंकड़े को पर भरोसा नहीं कर रहा है। उसको लग रहा है कि इसके भीतर जो छिपा हुआ है वो आने वाले समय में दिखाई देगा। हमने आपको बताया भी था कि उस आंकड़े के भीतर दालों की और अनाज की महंगाई डबल डिजिट में है, Food Inflation छः परसेंट से ऊपर है। तो जो पाँच फीसदी से नीचे की महंगाई दिख रही है, जो जिसने सुर्खियां बनाई, उस पर ना तो Reserve Bank को भरोसा हो रहा है कि वो स्थायी रहेगी, ना बाकी किसी को भरोसा हो रहा है, वो सब्जियों के कारण कम होकर दिखाई दी। और इसलिए इस रिपोर्ट में स्पेसिफिकली कहा गया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था महंगाई के जंगल से बाहर नहीं निकली है, यानी महंगाई की गुफा में, महंगाई की सुरंग में अभी भी फंसी हुई है। और अब जो आंकड़े हमारे सामने आए हैं अनाज उत्पादन के जो आ रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि Reserve Bank के लिए खाद्य महंगाई अभी नहीं बल्कि हमें लगता है रबी की फसल तक लगातार चुनौती बनी रहेगी। और खाद्य उत्पादों की कीमतों में भी दलहन, दूध, चीनी और अनाज, ये चार पांच जो महत्वपूर्ण चीज़ें जिनसे सबसे ज़्यादा ट्रिगर आता है महंगाई को, वो वैसे ही मोर्चे हैं जो अभी बनते दिखाई दे रहे हैं।